के सीरियल गुम है में आज दिखाया जाएगा कि Savi और Rajat की मुलाकात हो ही जाती है। Savi को पता चल जाता है कि Rajat साइसा के पापा हैं और मिसिज ठक्कर के बेटे हैं। साइसा का आज स्कूल में नया एडमिशन होने वाला है। साइसा बाहर बैठी है और उसकी दादी बाहर चली जाती है उसे अकेला छोड़कर। साइसा के हाथ में फ़ोन होता है और साइसा अपने पापा से बात करने की कोशिश करती है, लेकिन उसके पापा उससे कोई बात नहीं करते। इसके बाद Savi से कहती है साइसा कि मुझे अपने पापा से बात करनी है, तो Savi उसके पापा के पास फ़ोन मिलाती है तो उसे नहीं पता होता, यानी कि Rajat समझता है कि मिसेज ठक्कर ही यानी कि उसकी माँ ही बोल रही हैं। Rajat को नहीं पता होता कि ये फ़ोन अब Savi ने मिलाया है, तो Rajat बिना कुछ सुने ही ये बात बोल देता है कि माँ मैंने आपको कितनी बार कहा है कि मैं साई से कोई भी बात नहीं करना चाहता, उसका अगर स्कूल में एडमिशन हो रहा है तो मैं क्या करूँ, मेरा बेस्ट ऑफ लक बोलने से उसको क्या हो जाएगा। इसके बाद Savi ये बात सुनती है तो Savi पूरी तरीके से हैरानी में पड़ जाती है और सोचने लग जाती है कि इसके पापा को इस छोटी सी बच्ची से क्या प्रॉब्लम है। लेकिन Savi साई के सामने ये बात को टाल देती है और कहती है कि तुम्हारे पापा का फ़ोन नहीं लग पा रहा है। लेकिन अब Savi इस बात की तह तक जाने की पूरी कोशिश करेगी कि आखिर Rajat का पास्ट क्या है और किस वजह से वो साई से इतनी ज़्यादा नफरत कर, करता है। जिसके बाद अब आगे सीरियल में दिखाया जाएगा कि Savi और हितेश यानी कि Savi और Rajat की मुलाकात हो जाएगी और इसी के साथ साथ आज Rajat का पास्ट भी दिखाया गया है कि एक आयशा नाम की लड़की थी जिसके साथ Rajat की शादी हुई थी, लेकिन उनकी शादी चल नहीं पाती है और जल्दी शादी टूट जाती है। जिसके बाद Rajat काफ़ी रिक्वेस्ट करके आयशा को रोकने वाला था, लेकिन आयशा नहीं रुकी। अब Rajat की माँ और पापा भी चाहते हैं कि Rajat की बेटी के लिए कोई उन्हें मिल जाए, इसीलिए अब वो Savi का रिश्ता एक्सेप्ट करेंगे।